नशा मुक्ति दिवस पर bhagalpur जिले में अलग अलग कार्यक्रम आयोजित किए गए। मुख्य कार्यक्रम समाहरणालय परिसर स्थित समीक्षा भवन में आयोजित की गई, जहां मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने लाइव वीडियो कास्टिंग के जरिए सभी लोगों को शपथ दिलाई। नशा मुक्ति दिवस के अवसर पर समीक्षा भवन में सामूहिक रूप से जिला प्रशासन, पुलिस, शिक्षा, उत्पाद, स्वास्थ्य विभाग समेत कई विभागों के लोगों ने एक साथ यह शपथ लिया कि लोगों को शराब का सेवन नहीं करने के लिए प्रेरित करेंगे। इस दौरान शहर के गण्यमान्य लोगों के साथ साथ कई स्कूल के बच्चे भी इस शपथ ग्रहण समारोह में शामिल हुए। इससे पहले जिले के अलग अलग थानों एवं सरकारी कार्यालय में सामूहिक रूप से नशा मुक्ति को लेकर शपथ कार्यक्रम का आयोजन किया गया। जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन और वरीय पुलिस अधीक्षक नताशा गुड़िया सहित जिले के पदाधिकारी और कर्मचारी इस दौरान मौजूद थे। जगदीशपुर थाना क्षेत्र में अवैध बालू माफिया के खिलाफ संयुक्त कार्रवाई करते हुए जगदीशपुर एवं कजरेली थाना की पुलिस ने संयुक्त कार्रवाई करते हुए सैदपुर घाट से 10 ट्रैक्टर को पकड़ा जो अवैध बालू की ढुलाई कर रहे थे। आप देख सकते हैं किस प्रकार अवैध बालू की डंपिंग यहां पर की जाती है और इसे मनमाफिक कीमत पर बाजार में बेच दी जाती है। आपको बताते चले, यह वही सैदपुर घाट है जहां गत दिनों अवैध बालू ले जा रहे ट्रैक्टर के पलट जाने से स्वयं चालक सह ट्रैक्टर मालिक की मौत हो गई थी। ट्रैक्टर चालक की मृत्यु होने से स्थानीय लोगों में भी आक्रोश था, जिस पर बड़े अधिकारियों ने संज्ञान लिया और जगदीशपुर एवं कजरेली थाने की पुलिस उसी सैदपुर घाट पर पहुंची जहां खुलेआम दिन रात अवैध बालू का कारोबार होता है। पुलिस की कार्रवाई से बालू माफिया में हड़कंप मच गया और चालक ट्रैक्टर छोड़कर फरार हो गए। पुलिस ने सभी ट्रैक्टर से बालू पलटकर ट्रैक्टर को अपने कब्जे में ले लिया और ट्रैक्टर मालिक के विरुद्ध एफआईआर दर्ज किया। एक तरफ राज्य सरकार के द्वारा नशा मुक्ति दिवस के अवसर पर अधिकारियों और कर्मचारियों को शराब का सेवन नहीं करने को लेकर शपथ दिलाई जा रही है, वहीं दूसरी ओर सबौर स्टेशन पर ग्रामीणों ने पैसेंजर ट्रेन से शराब की तस्करी करते हुए एक युवक को 20 लीटर देसी शराब के साथ पकड़ा और उसे रेल पुलिस के हवाले कर दिया। ग्रामीण कैमरे पर कुछ भी बताने को तैयार नहीं थे। ग्रामीणों का कहना है कि अक्सर सबौर स्टेशन पर ट्रेन के द्वारा शराब की तस्करी की जाती है, लेकिन रेल पुलिस के द्वारा कार्रवाई नहीं होने से शराब तस्करों का मनोबल बढ़ा हुआ है। आज भी ग्रामीणों के द्वारा शराब तस्कर को पकड़े जाने के बाद घंटों रेल पुलिस को फोन करने के बावजूद भी फोन नहीं उठाया गया, जिसके बाद ग्रामीणों ने शराब तस्कर को ले जाकर सबौर रेल पुलिस के हवाले कर दिया।
उसका पप्पू यादव का मेरा
कहाँ घर है उसका?
सही सही सब चीज बताते जाओ।
सर वो मिर्जापुर घर है सर।
सही सही बोल।
हैं?
तुमको कितना पैसा देता लाने का?
ये कोर्ट का नहीं सर, हम बड़काबू का देखिए हम माला लेकर आए थे सर, हम बड़काबू को पहना गए, मेरा वो समिति से उठा
तब फिर काहे लाता? अभी तो माला
तो फिर कैसे ले लिए बैग?
नहीं सर, हम स्टेशन उधर से आ रहे थे ना।
रोना नहीं है, घिघियाना नहीं है, काम करते हो खड़ा और।
नहीं सर, हम सही बोलते हैं सर, हम बड़काबू को माला खरीदने के लिए पहनाए हैं।
और क्या क्या था तुम्हारे साथ?
कोई नहीं था सर, हम उधर से आ रहे थे ना सबर से, उधर से मौसी के घर से, तो हमको बोला क्या अरे तुम इधर जा रहा तो बेटा ये अगले
स्टेशन से कैसे लिए?
हम इधर से आ रहे थे सर, हम ये भी नहीं जानते वो किधर सामने वो पकड़ा लिया। और वो
तो कैसे फिर बैग ले लिया कान्हा पे तुम?
सर हमको यही गलती हो गया सर।
गलती।
bhagalpur के पुलिस जिला नौगछिया के एसडीपीओ दिलीप कुमार सिंह के नेतृत्व में गोपालपुर रंगरा थाना क्षेत्र के दियारा क्षेत्र में गोपालपुर परबत्ता रंगरा थाना के पुलिस पदाधिकारी चौकीदारों के सहयोग से कई देसी शराब की भट्टी को नष्ट करने के साथ साथ शराब बनाने वाले उपकरण बरामद किए गए। छापेमारी से दियारा क्षेत्र में शराब तस्करों में हड़कंप मचा हुआ है। बताया जा रहा है कि गोपालपुर एवं रंगरा क्षेत्र के गंगा कोसी दियारा के बीच कालिंदी नगर, तिनटंगा देरा, उत्तर दक्षिण पंचायत के कई देरा इलाकों में छापेमारी की गई, जिसमें कई शराब निर्माण कर रहे भट्टी को ध्वस्त करने के साथ साथ शराब बनाने वाले लोगों को खदेड़ कर पकड़ने का प्रयास भी किया गया। इस दौरान शराब बनाने वाले तस्कर फरार होने में कामयाब रहे। छापेमारी में अर्धनिर्मित शराब के साथ साथ कई लीटर शराब नष्ट की गई। एसडीपीओ ने बताया कि अवैध देसी शराब निर्माण के विरुद्ध की गई छापेमारी में कुल 36 लीटर देसी शराब, करीब 1400 लीटर अर्धनिर्मित शराब, 4 सेट शराब बनाने का बर्तन, 4 गैस सिलेंडर बरामद किया गया। अर्धनिर्मित शराब को लाने की असुविधा के कारण घटनास्थल पर ही नष्ट कर दिया गया। छापेमारी में गोपालपुर थाना अध्यक्ष नीरज कुमार सहित अन्य पुलिस पदाधिकारी मौजूद थे। बिहार सरकार के द्वारा नशा मुक्ति दिवस के अवसर पर राज्य भर में सरकारी कर्मचारियों को शपथ दिलाए जाने के मामले पर कांग्रेस विधानमंडल दल के नेता ने कहा कि शपथ मोटिवेशन के लिए जरूरी है। वहीं उन्होंने कहा कि जब शराबबंदी हुई है तो उच्च अधिकारियों को अपने अधीनस्थ कर्मचारियों पर ध्यान देना होगा और शराब दूसरे राज्य से यहां तक नहीं पहुंचे, इसको लेकर कार्रवाई तेज करनी होगी, तभी शराबबंदी सफल हो पाएगी। शराबबंदी को लेकर अधिकारियों को अपने भीतर झांकने की जरूरत है कि वो इसके लिए कितना काम कर रहे हैं और सरकार को भी कड़ाई से कदम उठाने होंगे।
भाई ये तो माननीय मुख्यमंत्री जी पहले भी 6 वर्ष जब हम लोग पहले सदन में शराबबंदी हम लोग सब लोग एक मत से किए थे, उसमें सारे पदाधिकारियों ने शपथ लिया था, लेकिन फिर भी शपथ को बहुत लोगों ने माना नहीं, इसलिए फिर से शपथ दिलाना पड़ रहा है। शपथ तो जरूर दिलाइए, लेकिन पदाधिकारियों को उनके अंदर जो सोच है वो बदलनी होगी कि जब शराबबंदी लागू सदन के द्वारा किया गया तो आप लोग भी शराब को किसी दूसरे राज्य से बिहार में आने मत दीजिए। हमारा लगता है कि ये शपथ दिलाने से नहीं होगा, उन पर जो शीर्ष पदाधिकारी हैं उनको यह तय करना होगा कि उनके अधीनस्थ पदाधिकारी कोई भी शराब बॉर्डर के घुसने नहीं देंगे, तभी ये शराबबंदी लागू होगा और उस पर कार्रवाई भी करिए। शपथ तो एक चीज़ है कि शपथ से फिर से क्या होता है, मोटिवेशन आता है। फिर हम चाहेंगे कि शपथ अगर लेते हैं कोई पदाधिकारी तो उसको फॉलो करें और शराबबंदी को पूर्ण रूपेण रोकने का काम करें।
bhagalpur जिला विधिक सेवा प्राधिकार के द्वारा विधि दिवस का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत में सबसे पहले डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर के चित्र पर अतुल वीर सिंह, bhagalpur जिला विधिक संघ के सचिव के अलावे सैकड़ों अधिवक्ताओं ने पुष्पांजलि अर्पित किया। बताते चले 26 नवंबर 1949 को भारतीय कानून को स्वीकार किया गया था और इसे 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था। इसी को लेकर आज जिला विधिक सेवा प्राधिकार के द्वारा कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें जिला जज सहित न्यायिक पदाधिकारियों, PLB और सैकड़ों की संख्या में अधिवक्ताओं ने कार्यक्रम में हिस्सा लिया। नशा मुक्ति दिवस के मौके पर एक और जहां bhagalpur के टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेज से स्कूली बच्चों के द्वारा नशा मुक्ति अभियान को लेकर प्रभात फेरी निकाली गई, वहीं दूसरी ओर सदर अस्पताल परिसर से चिकित्सकों और स्वास्थ्य कर्मियों ने प्रभात फेरी निकालकर लोगों से नशा से दूर रहने की अपील की। शिक्षण प्रशिक्षण महाविद्यालय से निकाली गई जागरूकता रैली में शहर के विभिन्न स्कूलों के सैकड़ों छात्रों ने हिस्सा लिया। जिला शिक्षा पदाधिकारी और उत्पाद अधीक्षक के नेतृत्व में प्रभात फेरी घंटाघर चौक होते हुए कचहरी चौक, मनाली चौक होते हुए जिला स्कूल में जाकर समाप्त हुई। रैली में भाग ले रहे बच्चों के हाथों में नशा मुक्ति को लेकर तख्तियां थी। वहीं बच्चे नशा मुक्ति को लेकर नारेबाजी करते हुए लोगों को नशा के खिलाफ जागरूक करते नजर आए। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के द्वारा 28 नवंबर को पटना में आयोजित होने वाले स्थापना दिवस को सफल बनाए जाने को लेकर लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ के प्रदेश अध्यक्ष इमाम गजाली bhagalpur पहुंचे, जहां उन्होंने लोजपा रामविलास के सभी पदाधिकारी एवं कार्यकर्ताओं से पार्टी के स्थापना दिवस को यादगार और ऐतिहासिक बनाए जाने को लेकर बैठक आयोजित कर अधिक से अधिक संख्या में पटना पहुंचने की अपील की। इससे पूर्व लोजपा रामविलास अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ के प्रदेश अध्यक्ष का bhagalpur पहुंचने पर लोजपा रामविलास के कार्यकर्ताओं ने नाथनगर के पूर्व प्रत्याशी अमर कुशवाहा के नेतृत्व में जोरदार स्वागत किया। लोजपा रामविलास के जिलाध्यक्ष सप्तऋषि पांडे ने कहा कि हम लोग पटना में आयोजित होने वाले स्थापना दिवस को लेकर काफी तैयारी कर चुके हैं। लोजपा रामविलास के कार्यकर्ता उसमें हजारों की संख्या में शरीक होंगे। मद्य निषेध दिवस पर बिहार सरकार के निर्देश पर एसडीआरएफ bhagalpur टीम के कंपनी कमांडर गणेश जी ओझा के नेतृत्व में सभी जवानों को शराबबंदी कानून और शराब नहीं पीने की शपथ दिलाई गई। समस्त कर्मियों ने यह कसम खाई कि मैं आजीवन शराब का सेवन नहीं करूंगा। इंस्पेक्टर गणेश जी ओझा ने अपने संबोधन में अपने कर्मियों को कहा कि शराब पीना बुरी बात है, इससे समाज में काफी मतभेद होता है, प्रेम कम और द्वेष ज्यादा होने लगता है। शराब के सेवन करने से शारीरिक नुकसान होता है, साथ ही मानसिक संतुलन भी मनुष्य खो देता है और बहुत सारे शरीर में रोग उत्पन्न हो जाते हैं, इसलिए शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। इस दौरान एसडीआरएफ bhagalpur टीम के सभी कर्मी मौजूद थे।
जगदीशपुर प्रखंड के विभिन्न विद्यालयों में नशा मुक्ति दिवस पर प्रभात फेरी निकालकर आमजनों को किसी भी प्रकार के नशा नहीं करने एवं नशीली पदार्थ से होने वाली हानियों के बारे में जागरूक किया गया। प्रखंड मुख्यालय में मध्य विद्यालय जगदीशपुर के बच्चों को हरी झंडी दिखाकर प्रखंड विकास पदाधिकारी तरुण केसरी ने रवाना किया। इस अवसर पर तरुण केसरी ने कहा कि समाज के हर घर के बच्चे विद्यालय आते हैं, इस माध्यम से नशा मुक्ति का संदेश हर घर तक पहुंच जाएगा। वहीं प्रधानाध्यापक आशुतोष चंद्र मिश्र ने कहा कि नशा करने से सिर्फ एक व्यक्ति नहीं बल्कि पूरा परिवार नष्ट हो जाता है, इसलिए हम बच्चों के माध्यम से सभी अभिभावकों को किसी भी प्रकार का नशा नहीं करने का संदेश पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं। साथ ही विद्यालय सहित विभिन्न कार्यालयों में नशा का सेवन नहीं करने का शपथ ग्रहण भी लिया गया। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय जगदीशपुर के छात्राओं ने प्रखंड कार्यालय परिसर में रंगोली बनाकर जागरूकता अभियान को सफल बनाने का प्रयास किया। इस अवसर पर KRP Shankar Paswan, शिक्षक वासुदेव, बिंदु, नवल, राजीव, कल्पना, कौशल्या, नहीदा, पुष्पलता, फूल कुमारी, सपना, मीनाक्षी उपस्थित रही।
बिहार सरकार द्वारा नशा मुक्ति दिवस पर सभी विद्यालयों और सभी कार्यालयों में नशा मुक्ति दिवस मनाने का कार्यक्रम आयोजित किया गया है। इसी के तहत मध्य विद्यालय जगदीशपुर के बच्चे सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र जगदीशपुर से प्रखंड कार्यालय जगदीशपुर तक प्रभात फेरी निकालकर आम जन को यह जागरूक करने का काम कर रहे हैं कि शराब नहीं पीना है और बिहार में शराब बंदी है, उसे अच्छी तरह से लागू करें। हम जब जन इस पर सहयोग करेंगे तभी यह कानून बेहतर ढंग से हमारे देश में सफल होगा।